फ्रेंड्स, अगर आप भी अपने पंजाब नेशनल बैंक के अकाउंट में अपनी email id add करना चाहते हैं कि जब भी पंजाब नेशनल बैंक की तरफ से कोई भी अलर्ट वगैरह हो या अगर आप अपनी ट्रांजेक्शन email id पर मंगवाना चाहते हैं तो इस वीडियो पर बने रहिए। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए।
फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं, अगर आप वीडियो स्किप करके देखोगे ना तब आपके पास ना कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच पाती है, क्योंकि मैं बीच-बीच में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताते रहता हूं। अगर आप वीडियो स्किप करके देखोगे ना तब आपसे वो पॉइंट मिस हो जाते हैं, ठीक है।
फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ना PNB One app open कर लेना है। अगर आपको नहीं पता है कि PNB One में कैसे लॉगिन करते हैं, कैसे अकाउंट बनाते हैं, कैसे पैसे ट्रांसफर करते हैं, ठीक है, तो मैंने इनके ऊपर ऑलरेडी वीडियोस बना रखी है। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं, या मैं उन वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वो जाके देख सकते हैं, ठीक है। PNB One app open करने के बाद जो सर्च का एक आइकन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। अब उसके बाद जो एक पहला वाला ऑप्शन दिख रहा है ना, आधार रजिस्ट्रेशन, इस पर हमें क्लिक कर देना है। तो थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल करोगे ना, नीचे स्क्रॉल करने के बाद ना एक ऑप्शन दिखेगा आपको, update email and manage alerts, इस पर हमें क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, मैनेज अलर्ट वाला एक पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपकी ना कस्टमर आईडी लिखी होगी ऊपर, ठीक है। तो PNB को लॉगिन करने के लिए ना आपको ना कस्टमर आईडी चाहिए होती है अपनी, ठीक है। तो ये कस्टमर आईडी हो गई आपके बाद। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ना अपनी email id एंटर करनी है कि कौन सी email id पर आप अपने PNB के अलर्ट्स वगैरह मंगवाना चाहते हैं। तो मैं email id लिख लेता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स, मैंने अपनी email id लिख ली है। उसके बाद फ्रेंड्स दो ऑप्शन दे रखे हैं इसमें। पहला वाला ऑप्शन है register for alert on email. तो अगर आप PNB के अलर्ट ईमेल पर मंगवाना चाहते हैं तो येस बटन पर क्लिक कर दें, तो इसको येस कर दें, वरना नो कर दें, ठीक है। और ये कह रहा है कि register for OTP on email, तो इसको भी आप येस कर दें, ठीक है। और ये नीचे लिखा हुआ है note, if you want to register for OTP on email then you also need to register for alert on email. मतलब ये कह रहा है अगर आप पहले वाले ऑप्शन को येस करते हो ना तो आपको नीचे ना दूसरे वाले ऑप्शन को भी येस करना होगा। तो आपने येस कर दिया। उसके, उसके बाद जो नीचे कंटिन्यू का बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, एक कंफर्मेशन का पेज ओपन हो रखा है, ठीक है। तो आपकी कस्टमर आईडी आ चुकी है, ये आपकी email id आ चुकी है, और उसके बाद रजिस्टर फॉर ईमेल यस आ रखा है और register for OTP on email yes आ रखा है, ठीक है। तो आपके ईमेल पर अलर्ट्स वगैरह आते रहेंगे PNB की तरफ से और स्टेटमेंट भी आ जाएगी, ठीक है। और उसके बाद जो सबमिट बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमेशा कुछ नया सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल app crafting hub को ये सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन आइकन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें, यानी जब भी हम कोई नए वीडियोज़ यूट्यूब पर अपलोड करेंगे ना, उस वीडियो के नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाए ताकि आप वो मिस ना कर पाएँ। फ्रेंड्स, अगर आप हमारी वीडियोज़ पर कुछ सुझाव देना चाहते हैं या अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तब आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं, ठीक है। तो मैं हमेशा अपने यूज़र के साथ इंगेजमेंट बनाए रखता हूँ, उनकी कमेंट का हमेशा मैं रिप्लाई देता हूँ। अब फ्रेंड्स, इसको कंफर्म करने के लिए ना आपको अपने ट्रांजेक्शन पिन एंटर करना होगा। अगर आपको अपना ट्रांजेक्शन पिन नहीं पता है तो मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बना रखी है कि ट्रांजेक्शन पिन कैसे चेंज करते हैं, उसको कैसे सेट या रिसेट करते हैं, ठीक है। आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं हमारे चैनल पे। तो मैं अपना ट्रांजेक्शन पिन एंटर कर लेता हूँ, टी पिन, ठीक है। पिन एंटर करने के बाद फ्रेंड्स ये कुछ प्रोसेसिंग होगी। अब फ्रेंड्स, जो आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है ना, बैंक में जो ऐड हो रखा है, उस नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। ये फ्रेंड्स ओटीपी आ चुका है बैंक की तरफ से, ठीक है। ओटीपी मैं यहाँ पर एंटर कर लेता हूँ। ओटीपी एंटर करने के बाद जो एक कंफर्म बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, सक्सेस का ये पेज ओपन हो चुका है, ठीक है। और ये मैसेज लिखा हुआ है your request is submit successfully and pending for verification, ठीक है। अभी ये वेरिफिकेशन में पेंडिंग है, ठीक है।
और आपकी कस्टमर आईडी आ चुकी है, email id आ चुकी है, ठीक है। और ये फ्रेंड्स नीचे लिखा हुआ है please note your request for OTP या transaction alert on email has been received, a self verification link will be sent on your registered email ID, link will be valid up to बहत्तर hours, please verify the link before expire for email alert activation. मतलब ये कह रहा है कि जो आपने email id एंटर करी है ना, इसको वैलिडेट करने के लिए ना आपकी इस email id पर ना एक pnb की तरफ से ना लिंक भेजा जाएगा, ठीक है। उस लिंक पर आप क्लिक करके ना email id को आप वेरीफाई करवा दोगे। जैसे आप वेरीफाई करवा दोगे ना, इनको पता चल जाएगा कि आपने जो email id एंटर करी है ना वो बिल्कुल वैलिड है, कि कल को कोई भी अलर्ट्स वगैरह आएंगे ना इसी email id पे आएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करना, ताकि उनको भी पता चल सके कि अपनी email ID PNB One app के अंदर कैसे ऐड करते हैं और अलर्ट्स वगैरह कैसे मंगवाते हैं email id पर। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.